जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पाकिस्तान टीम के लगातार खराब खेलने के कारण T20 World Cup में सिर्फ पाकिस्तान टीम की नहीं बल्कि टीम के खिलाड़ियों की जिस तरीके से आलोचना हो रही है वो काफ़ी ज़्यादा आश्चर्यजनक नहीं लगती। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान की टीम बाबर आजम की कप्तानी में लंबे समय से अच्छा खेल रही थी, ऐसा लोगों को लग रहा था। लेकिन क्योंकि उन्होंने सिर्फ कमज़ोर टीमों के खिलाफ अच्छा प्रदर्शन किया था, इसीलिए अब उनके प्रदर्शन के ऊपर काफ़ी सवाल खड़े हो रहे हैं। वो भी उनका मैच जब जिम्बाब्वे से हुआ था उसको हारने के बाद से तो क्या ही कहें। बाबर आजम की कप्तानी के ऊपर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि वो बहुत ही स्लो और ढीले कप्तान, साथ साथ जो स्ट्रैटेजी वो मैदान के ऊपर अपना रहे हैं उसका सीधा ही सीधा असर उनकी बल्लेबाजी पर भी देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि वो अपनी बल्लेबाजी में भी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं। साथ ही पाकिस्तान की टीम की अगर बात करें तो उनके टॉप के तीन बल्लेबाजों ने लगभग पिछले करीब 20 से 25 मैचों में 75% रन बनाए। तो ऐसे में शुरू पर के तीन बल्लेबाजों के ऊपर ही पूरा दारोमदार है। मिडिल ऑर्डर को अभी तक टेस्ट किया नहीं गया था और इस वर्ल्ड कप में उनके मिडिल ऑर्डर के ऊपर जब प्रेशर आया तो वो प्रेशर में बिखरता हुआ नजर आया। ऐसे में अफरीदी को अब काफी ज्यादा, अफरीदी भाई अब आप पूछेंगे कि शाहिद अफरीदी की बात यहाँ कहाँ से आ गई, तो शाहिद अफरीदी लगातार बचाव कर रहे हैं पाकिस्तानी टीम का। क्यों? क्योंकि भारत के कई सारे दिग्गज लोग हैं जो कि लगातार यहाँ पर बखिया उधेड़ रहे हैं पाकिस्तान के क्रिकेटरों की और बता रहे हैं कि भैया वो कितने ज़्यादा सेल्फिश हो चुके हैं। अब इस बार एक बार फिर से मैदान पर तो नहीं लेकिन मैदान के बाहर गंभीर और शाहिद अफरीदी आमने सामने आए। आईसीसी T20 World Cup 2022 में बाबर आजम अपनी कप्तानी और बल्लेबाजी दोनों को लेकर आलोचकों के निशाने पर रहे। पाकिस्तान के अलावा भारत के पूर्व क्रिकेटरों ने भी बाबर पर निशाना साधा है, जिसमें गौतम गंभीर भी पीछे नहीं रहे। वहीं पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी ने बाबर आजम को बैक किया है और पूर्व क्रिकेटरों को टका सा जवाब दिया है। हाल ही में गौतम गंभीर ने कहा था कि बाबर आजम सेल्फिश क्रिकेटर हैं और वो टीम से पहले खुद को रखते हैं। अफरीदी को गंभीर का यह बयान बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। वैसे गंभीर और अफरीदी का इतिहास जो है वो भी साफ बताने के लिए काफ़ी है कि मतलब आपको खुद लगेगा कि यार ये सब क्या चल रहा है। खैर जो भी हो, नीदरलैंड के खिलाफ पाकिस्तान के मैच के दौरान गंभीर ने कहा कि मेरे हिसाब से पहले आप अपनी टीम के बारे में सोचते हैं और फिर खुद के बारे में सोचते हैं। अगर आपके प्लान के हिसाब से चीज़ें नहीं हो रही हैं तो फ़खर जमा को बैटिंग ऑर्डर में ऊपर भेजना चाहिए। कप्तान के तौर पर यह सेल्फिशनेस कहलाती है। सेल्फिश होना आसान होता है। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान के लिए पारी का आगाज करके पाकिस्तान के लिए रिकॉर्ड्स बनाना आसान है, लेकिन अगर आपको लीडर बनना है तो पहले आपको अपनी टीम के बारे में सोचना होगा। अफरीदी ने इसका जवाब देने के साथ ही बाबर को नसीहत देते हुए समा टीवी पर कहा कि टूर्नामेंट के बाद कोशिश करेंगे कि बाबर को बोलें कि उनके बारे में भी कुछ बोलें, क्योंकि वो भी तो घर जाएंगे ना। आलोचना हमेशा होती है, लेकिन आपको शब्दों का चयन करते हुए काफ़ी सतर्क रहना चाहिए। आपको ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए जिससे कि वो खिलाड़ी उस सलाह के तौर पर उसको ले सके। और जहां तक बाबर की बात है, उसने बहुत सी मैच विनिंग पारियां खेली, जिस कंसिस्टेंसी से उसने रन बनाए हैं बहुत कम पाकिस्तानी बैटर्स ऐसा कर पाए। अब देखिए यहाँ पर शाहिद अफरीदी के पास वैसे भी किसी भी तरीके से इस बात का बचाव करने का तरीका नहीं था कि किस तरीके से वो बाबर आजम को बचाते, इसीलिए उन्होंने घुमा फिराकर बातें कही हैं और कहा है कि भैया ऐसा तो होता ही रहता है पाकिस्तान में। अब चीज़ें किस तरीके से करवट बदलेंगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन हाल फिलहाल में यहाँ पर अफरीदी और साथ ही साथ बाबर आजम के लिए समय सही नहीं चल रहा है, क्योंकि वर्ल्ड कप उनके लिए सिर्फ और सिर्फ चुनौतियों से भरता जा रहा है।
साउथ अफ्रीका ने भारत को हरा दिया, जिससे कि पाकिस्तान की दावेदारी को और भी ज़्यादा डेंट लगा है। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।